श्री सरस्वती नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बसंत पंचमी का महा उपाय बताऊंगा। साथ ही बसंत पंचमी वाले दिन आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा। सिर्फ एक चीज माता को चढ़ा करके जरूर खाएं, इसका विशेष महत्व है। देखो, बसंत पंचमी का जो दिन होता है यह बहुत बड़ा दिन होता है। बसंत पंचमी बसंत ऋतु की शुरुआत हो जाती है। प्रत्येक शुभ कार्य इस दिन कर सकते हैं। इस दिन माता लक्ष्मी, महाकाली और माता सरस्वती जी की पूजा विशेष रूप से की जाती है। बच्चों के नाम से पूजा की जाती है। अपने फैमिली में खुशहाली के लिए पूजा करें। इस दिन बसंत पंचमी के दिन राधा कृष्ण भगवान की भी विशेष रूप से पूजा की जाती है। भगवान कृष्ण का स्पेशल श्रृंगार किया जाता है। तो इस दिन बहुत बड़ा आप दिन कह सकते हैं बसंत पंचमी वाले दिन। देखो, माता को पीली चीज अर्पण की जाती है। वही भगवान विष्णु को, भगवान कृष्ण को बंसरी और मोर पंख जरूर अर्पण करके आए और मोर पंख माँ से उठा करके अपने घर में जरूर रखनी चाहिए। माता सरस्वती जी को पीले पुष्प, माता सरस्वती जी को पीले पुष्प जरूर अर्पण करने चाहिए। बहुत बड़ा दिन है। पीले मिठाई, पीले पुष्प, केसर, केसर युक्त अष्टगंध का चंदन माता को अर्पण करना चाहिए। जिन व्यक्तियों के घर में कलेश रहता है, ध्यान सुनना है, जिन व्यक्तियों के घर में कलेश रहता है, संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है, धन का सुख नहीं मिल पा रहा है, माता सरस्वती जी के सामने आप अपनी अरदास जरूर लगाएं। एक भोजपत्र पर अपनी मनोकामना लेकर के माता के चरणों में रखें। साथ ही माता के सामने एक लोटा जल रखें। श्री महालक्ष्मी नमः, श्री महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जाप करते हुए, साथ ही श्री सरस्वती नमः ग्यारह बार श्री महालक्ष्मी नमः और एक सौ आठ बार श्री सरस्वती नमः इस मंत्र का उस जल के सामने जाप करिए। फिर इस जल को घर में छिड़किए, घर में शांति रहेगी, हर प्रकार की मनोकामना पूरी होगी। पीपल वृक्ष के नीचे पंचमुखी दीपक जला के आप सात परिक्रमा जरूर दे करके आए। पीपल वृक्ष के नीचे देखो, एक पीपल का पत्ता ले लें, उस पर पांच पीस पीली मिठाई के रखने हैं आपको, पांच इलायची आपको रखनी है और एक बतासा उसके ऊपर रखना है। ये चीज़ें आप पीपल वृक्ष के नीचे रख दीजिए और फिर सात परिक्रमा आप पीपल वृक्ष की लगा दीजिए। पीला धागा वहाँ पर लपेट दीजिए, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। कैसी भी परेशानी, कैसा भी दुख है, सब दुख दूर हो जाएंगे। बहुत बड़ा योग है, तो ये उपाय आप जरूर करें। भगवान शिव का भी अभिषेक करें। गाय के दूध में केसर डाल करके, उसमें एक बेलपत्र आप डालें। इससे भगवान शिव का अभिषेक करना है। बेलपत्री शिवलिंग पर चढ़ा दें अभिषेक के बाद में और भगवान के सामने दीपक जला दीजिए। जो भी आपके मन में कामना है वह आपकी कामना जल्दी से जल्दी पूरी हो जाएगी। इस दिन आप कोई भी शुभ कार्य करें थोड़ा सा सोना खरीद के इस दिन जरूर लेकर के आएँ। देखो, इस दिन मेष राशि का योग बहुत ही अच्छा है। मेष राशि बहुत ही भाग्यशाली है। साथ ही माता सरस्वती जी के सामने पीली मिठाई, पीली मिठाई और केले का फल माता सरस्वती के सामने रख कर के जरूर खाना चाहिए। बहुत अच्छा योग बनता है, मनोकामना पूरी हो जाती है। बच्चों के नाम से शहद रखें माता के सामने और उस शहद को आप माता को भोग लगाएं और उस शहद को बच्चों को खिलाएं, बच्चों की बुद्धि तेज हो जाती है। मेष राशि, वृषभ राशि, कर्क राशि, सिंह राशि, तुला राशि, वृश्चिक राशि, धनु राशि, कुंभ और मीन राशि, इन राशियों का योग इस दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। ये राशियां ज़्यादातर भाग्यशाली रहेंगी। उसके बाद में आपको क्या करना है, जब आप उपाय कर लें तो शाम के समय माता के सामने दीपक जरूर जलाएं। एक दीपक शनिदेव के सामने, एक दीपक माता सरस्वती जी के सामने, एक दीपक भगवान कृष्ण के सामने, एक दीपक आपको जलाना है पीपल वृक्ष के नीचे, एक दीपक भगवान कृष्ण के सामने। जब आप जलाएं तो आपको अपनी इच्छा जरूर बोलनी है। घर के मेन दरवाजे पर भी दीपक जलाएं। इन कार्यों को करने से लाभ मिलता है और मनोकामना जरूर पूरी होती है। तो ये बहुत बड़ा पर्व है, आपको यह पर्व बड़े उत्साह के साथ मनाना चाहिए और ये पूजाएं जरूर करें जो पूजा मैंने आपको बताई। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।